हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं नो लिमिट्स कंपनी और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना खुद का ऐप कैसे बना सकते हैं बिना किसी कोडिंग के। और ये है पार्ट वन और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कुछ पांच ऐसी वेबसाइट का नाम जिस पे आप विजिट करके बना सकते हैं अपना खुद का app. So let's do it. तो दोस्तों, मैं पहुंच चुका हूं पहली वेबसाइट पर जिसका नाम है Apps Geyser डॉट कॉम। और जैसे ही आप इस वेबसाइट पे आएंगे तो आपको इस टाइप का जो पेज है वो डिस्प्ले होगा। जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इसके ऊपर तीन सिंपल स्टेप्स के बारे में दिया हुआ रहेगा। सबसे पहले select a template, create an app and publish and monetize. फिर नीचे जाएंगे तो आप बेस्ट टेम्पलेट्स और ये इसके जितने भी फीचर्स हैं आपको मिल जाएंगे। तो पहली वेबसाइट है ऐप गीज़र्स डॉट कॉम। तो दोस्तों, मैं पहुंच चुका हूं अपनी दूसरी वेबसाइट पे जिसका नाम है एपीपाई डॉट कॉम। तो appy pie dot com create your free app. जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप अपना यहाँ पे फ्री ऐप बना सकते हैं। और फ्री तो है पर बाद में ये पेड हो जाता है, पेइंग मांगता है। और अगर फ्री ऐप बनाना चाहते हैं तो इसके जो वाटर मार्क्स है वो आपके Apps पर डिस्प्ले होंगे। यहाँ जैसा कि आप देख सकते हैं, features, market place, pricing plans, game builder, reseller, education support. तो एक तरह से मेरे हिसाब से तो पेड ही वेबसाइट होनी चाहिए क्योंकि मैंने इसको अभी तक यूज़ नहीं किया है। मैंने यूज़ किया है Apps गीज़र। Apps गीज़र भी बहुत अच्छी वेबसाइट है और उसको आप यूज़ कर सकते हैं। तीसरी जो वेबसाइट है उसका नाम है बस टच। बस टच एक प्रोफेशनल टाइप की जो वेबसाइट आप देख सकते हैं, सिंपल है, कोई इसके अंदर मतलब ज़्यादा तामझाम नहीं लगा रखे हैं, ठीक है। तो एक बस टच डॉट कॉम भी है और इसके अंदर आप बिना कोडिंग के, आप कभी भी बिना कोडिंग के अपने Apps बना सकते हैं। इन तीनों वेबसाइट जिसका भी मैंने आपको अभी तक नाम बताया है वो उसके ऊपर आप अपना फ्री ऐप बना सकते हैं अगर आपको कोडिंग नहीं आती है तो भी। तो दोस्तों, जो पांचवी वेबसाइट है वो है ऐप क्ले डॉट शेफर्ड्स डॉट कॉम। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी थोड़ी पेड टाइप की वेबसाइट मेरे को लग रही है, पर ये इसके अंदर नीचे दे रखा है how it works. इसमें कोडिंग आपको बिल्कुल नहीं चाहिए होती है। इसके अंदर आपको डायरेक्टली आपकी कैटेगरी चूज़ करनी होती है और आप बना सकते हैं कोई भी ऐप आपके हिसाब से, ठीक है। तो ये थी पांच वेबसाइट जो कि मैंने आपको बताया इस वीडियो में, और ये है पार्ट वन। और नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको और पांच वेबसाइट्स बताऊंगा जिससे कि आप अपने ऐप बना सकते हैं। दोस्तों दोस्तों जो वेबसाइट आपको अच्छे लगे आप उससे अपना ऐप बना सकते हैं। और मेरे हिसाब से तो आपको अगर प्रोफेशनल ऐप बनाना है तो आपको एक पेड वेबसाइट जैसे कि है appypie.com, उसका यूज़ करना चाहिए। और बहुत सारी डिफरेंट वेबसाइट्स है जो कि मैं अगले वीडियो में भी लेके आऊँगा, और उससे आप उसमें से आप चूज़ कर लीजिएगा और जो आपको अच्छे लगे आप उससे अपना ऐप बना लीजिएगा। और इस वीडियो में मैंने जितनी भी आपको वेबसाइट बताई है उसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए नो लिमिट्स कंपनी को और इस वीडियो को शेयर कीजिए जितना आप कर सकते हैं। सो, इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.